तो प्यारे बच्चों बहुत बहुत नमस्कार। आशा और उम्मीद फिर से यही है कि आप सब बहुत अच्छे हैं और अपने अपने घरों में सुरक्षित रहकर पढ़ाई कर रहे हैं। प्यारे बच्चों आज का हमारा जो वीडियो है वो टॉपिक है प्रतिलोम आव्यूह, मतलब inverse matrix, inverse of matrices. तो प्यारे बच्चों अगर टॉपिक देख के आपको लगा हो कि सर Matrix वाले पार्ट में तो हमने किया हुआ है ये, तो प्यारे बच्चों बिल्कुल किया है आपने, लेकिन वहाँ पे आपने किया था inverse of a matrix using elementary row operation और एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन। तो ई आर ओ या फिर सी आर ओ के यूज से आपने प्रतिलोम आव्यूह फाइंड किया था। लेकिन प्यारे बच्चों हम determinant के इस्तेमाल से भी किसी Matrix का, किसी आव्यूह का इन्वर्स निकाल सकते हैं। हिंदी में बोलें तो हम आव्यूह, हम सारणिक की सहायता से आव्यूह का प्रतिलोम पता कर सकते हैं प्यारे बच्चों। और ये बहुत ही शानदार और बहुत ही इजी और बहुत ही मज़ेदार मेथड है। लेकिन प्यारे बच्चों एग्जाम में अगर बोलेगा कि आव्यूह का प्रतिलोम ज्ञात करो एलिमेंट्री रो ऑपरेशन से या फिर एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन से, तो आपको उसी मेथड से करना पड़ेगा। और अगर कहता है कि determinant से ज्ञात करो प्यारे बच्चों, तो आपको determinant से ज्ञात करना पड़ेगा। इसीलिए इस क्लास में हम देखेंगे कि किस तरीके से हम इन्वर्स फाइंड आउट करते हैं प्यारे बच्चों। तो प्यारे प्यारे बच्चों यहाँ तक आप अगर एकदम क्लियर होके आ गए हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर करके आ, आ गए हैं, तो आगे बढ़ते हैं। और अगर बेहतर कॉन्सेप्ट अभी नहीं हुए हैं बच्चे, तो एक बार फिर से संघर्ष करो, फिर से प्रयास करो, फिर से वीडियो देखो और कंप्लीट कॉन्सेप्ट के साथ बच्चे हम आगे बढ़ते हैं। तो अगर प्यारे बच्चों हम कहते हैं, हमने क्या बोला था पिछली बार भी जब हमने Matrix पढ़ा था, यदि यदि ए एवं बी, यदि ए एवं बी हमने Matrix में ही पढ़ा था, हम इनवर्स ऑफ Matrix अब किस चैप्टर में पढ़ रहे हैं बच्चे, determinant के अंदर आके पढ़ रहे हैं, है ना प्यारे बच्चे। और जब हमने Matrix पढ़ा था तब भी हमने ये डेफिनेशन बोली थी कि यदि ए एवं बी दो समान क्रम के समान क्रम के आव्यूह हैं, आव्यूह हैं, है ना बच्चे, if A and B are two same order matrices, आव्यूह हैं, आव्यूह या फिर ये बोलें इस प्रकार हैं, इस प्रकार हैं कि, इस प्रकार हैं कि जब ए से बी का गुणा करो, है ना बच्चे, जब ए से बी का गुणा करो तो वो बराबर आ जाए बी से ए के गुणे के बराबर, और ये दोनों बराबर आ जाएं आई। कहने का मतलब ये है प्यारे बच्चों कि ए बी भी आई आ जाए, ए का बी से गुणा आई आ जाए और बी ए भी आई आ जाए, बी का ए से गुणा आई आ जाए। तो equation number first, equation number second, इनको कंबाइंड लिखेंगे तो ए बी और बी ए दोनों आई के बराबर हैं, तो A B is equal to B A is equal to I. कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? तो अगर ऐसी कंडीशन हो, आपने बच्चों मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्राइसेस में देखा था कि दो आव्यूहों का गुणनफल क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करता प्यारे बच्चों। अगर ऑर्डर को चेंज कर दो, ए ए को पहले बी को बाद में, फिर बी को पहले ए को बाद में इस तरीके से गुणा करो तो इक्वल नहीं होते, लेकिन इस कंडीशन में इक्वल होते हैं। किस कंडीशन में? इनवर्स वाले कंडीशन में, है ना प्यारे बच्चों। इस प्रकार हो कि A B is equal to B A is equal to I, तो हम तो हम ए को ए को बी का इनवर्स, बी का इनवर्स मतलब प्रतिलोम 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 एवं एवं बी को बी को ए का प्रतिलोम कहते हैं, प्रतिलोम प्रतिलोम कहते हैं। A is called inverse of B and B is called inverse of A। और इसे हम कैसे लिख सकते हैं प्यारे बच्चों? इसे हम लिख सकते हैं B is equal to inverse of A, B जो है A का इनवर्स है, है ना, B जो है A का इनवर्स है, और A is equal to inverse of B, तो, तो हमारा जो A है वो B का इनवर्स है। तो अगर ए बी और बी ए दोनों गुणा आई के बराबर हो गया तो केवल उसी कंडीशन में हम बोलेंगे कि ए का इनवर्स बी है और बी का इनवर्स ए है प्यारे बच्चों। ठीक है बच्चे, तो अब हम इसको आगे बढ़ते हैं। तो इनवर्स निकालने का इसमें फार्मूला क्या है, टेक्निक क्या है प्यारे बच्चों, हम वो देखते हैं। इसमें एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, उस एग्जाम्पल की सहायता से हम ये चीज़ बोल सकते हैं कि ए बी का इनवर्स एवं बी ए का इनवर्स है। लेकिन वो एग्जाम्पल हम नहीं देखते, हम सीधे आते हैं प्यारे बच्चों, कहाँ हम सीधे आते हैं कि इसका फार्मूला क्या है। अगर आपको डायरेक्ट निकालना है प्यारे बच्चों ए इनवर्स, तो यहाँ पे फार्मूला है A inverse is equal to adjoint of A upon determinant of A. प्यारे बच्चों अभी हमें जल्दी से सिलेबस ख़त्म करना है, बहुत पीछे चल रहे हैं हम, तो मैं डायरेक्ट मैंने आपको फार्मूला लिखवा दिया है। किसी दिन किसी एक आध वीडियो में आके मैं इसका प्रूफ भी करा दूंगा प्यारे बच्चों, और प्रूफ बहुत ईजी है, बुक में दिया हुआ है नवबोध की, अब प्रमेय नंबर 4.16 करके आप देखोगे आपको समझ में आ जाएगा। समझ में नहीं आता है बच्चों तो मैं ज़रूर आपको ये चीज़ करा दूंगा। तो क्या है बच्चे, A inverse is equal to adjoint of A upon A, ये फार्मूला आपको याद रखना है, adjoint of A upon determinant of A. मतलब आप समझ गए हो, अगर आपको ए का इनवर्स निकालना है तो आपको ए का एडजॉइंट निकालना पड़ेगा और ए का determinant निकालना पड़ेगा। अगर आपको ए का प्रतिलोम निकालना है तो आपको ए का सहखंड निकालना पड़ेगा, सहखंड मतलब एडजॉइंट निकालना पड़ेगा, सहखंडज मतलब एडजॉइंट निकालना पड़ेगा और उनका सारणिक का मान निकालना पड़ेगा। तो बहुत ईजी है प्यारे बच्चों, आराम से बन जाएगा। जैसे मैं पहले एक एग्जांपल करता हूँ, एक क्वेश्चन करता हूँ, फिर इसकी प्रॉपर्टीज़ भी देखेंगे। तो प्यारे बच्चों एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट है, एक्सरसाइज अपन कौन सी करेंगे आगे, 4.9 करेंगे, 4.8 तक कंप्लीट कर चुके हैं। तो इसमें एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट है प्यारे बच्चों, उसी को देख लेते हैं। आव्यूह ए इज इक्वल टू, आव्यूह ए इज इक्वल टू, आव्यूह ए इज इक्वल टू, ए क्या है प्यारे बच्चों, three five one seven, three five one seven का एडजॉइंट का प्रतिलोम ज्ञात करो, का प्रतिलोम ज्ञात करो, प्रतिलोम ज्ञात कीजिए, का प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। प्यारे बच्चों find the inverse of A is equal to इतना, इसका प्रतिलोम ज्ञात करना है। तो बच्चों सबसे पहले हल करके हमें क्या बोलना है, दिया है। क्या दिया है, गिवन है। क्या गिवन है प्यारे बच्चों, गिवन है A is equal to three five one और सेवन। प्यारे बच्चों आपको क्या फाइंड करना है, आपको फाइंड करना है ए इनवर्स निकालना है। तो ए इनवर्स बराबर adjoint A upon determinant of A होता है। इसका मतलब हमें क्या करना है बच्चे, हमें एडजॉइंट भी निकालना है और हमें determinant भी निकालना है। तो सबसे पहले मैं determinant निकाल लेता हूं बच्चे। हम बोलेंगे इसलिए determinant of A, determinant of A का मतलब बच्चे आप व्यू हटा के क्या लगा दो, determinant लगा दो, मतलब सारणिक लगा दो प्यारे बच्चों। तो determinant of A is equal to तीन का गुणा सात से, सात त्रिक इक्कीस माइनस पाँच एक कम पाँच, तो determinant of A is equal to इक्कीस में पाँच गए बच्चे तो सोलह आ गया, सिक्सटीन आ गया, है ना प्यारे बच्चों। तो determinant ऑफ ए हमें क्या मिल गया, सिक्सटीन मिल गया प्यारे बच्चों। तो प्यारे बच्चों अब आगे बढ़ते हैं हम। अब हमें क्या चाहिए, एडजॉइंट ए निकालना है प्यारे बच्चों। तो इस एडजॉइंट ए निकालने के लिए क्या निकालना पड़ेगा, पहले एडजॉइंट निकालने के लिए पहले हमें उपसारणिक निकालने पड़ेंगे, है ना बच्चे, माइनर्स निकालने पड़ेंगे और कोफैक्टर्स मतलब सहखंड निकालने पड़ेंगे, मतलब हमें कैपिटल ए निकालना पड़ेगा। तो प्यारे बच्चों हम क्या बोलेंगे, हम यहाँ पे बोलेंगे कि <clears throat> since A is equal to, A is equal to क्या है, थ्री फाइव वन और सेवन, है ना, इसलिए एम इलेवन निकाल लो। एम इलेवन क्या होगा बच्चे, ये होता है eleven one one, M one one, ये वन वन का है, इसका रो इसका कॉलम ढकेंगे बच्चे तो कितना आ जाएगा, सेवन बचेगा, तो सेवन आ गया बच्चे। एम वन टू क्या होगा प्यारे बच्चों, एम वन टू होगा, ये होता है, देखो बच्चे आपको पता है ना, ये ए वन वन होता है, ये ए वन टू होता है, ये टू वन होता है और ये टू टू होता है। तो वन वन देख रहे हैं तो वन वन को ढकेंगे, वन वन का ये एक्सरसाइज नहीं आता, कोफैक्टर और कोफैक्टर और माइनर्स नहीं आते तो आप जाके देखो, बार बार बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि अगर ये नहीं आएगा तो मज़ा नहीं आएगा। अब वन टू है तो इसको ढको इसको ढको तो determinant ऑफ वन इसकी वैल्यू वन आती है। एम टू वन है प्यारे बच्चों, टू वन ये होता है, ये टू वन है तो ये ढको ये ढको, determinant ऑफ फाइव बचेगा तो फाइव आ जाएगा। एम टू टू है प्यारे बच्चों, ये टू टू है तो ये ढको और ये ढको, determinant ऑफ थ्री होगा प्यारे बच्चों, तो यहाँ हम क्या लिख देंगे बच्चे, यहाँ हम थ्री लिख देंगे। तो प्यारे बच्चों अब हम क्या बोलेंगे, अब हमें क्या ज्ञात करना है, अब हमें ज्ञात करना है सहखंड मतलब कैपिटल ए। तो बोलेंगे सिंस ए A I J is equal to क्या होता है प्यारे बच्चों, माइनस वन की power I plus J, minus one की power I plus J into M I J. लेकिन हम करेंगे बच्चे डायरेक्ट, कैसे डायरेक्ट, ए वन वन, तो ये माइनस अगर one plus one is equal to two है, आई और जे का जोड़, आई और जे का प्लस अगर सम होता है तो पॉजिटिव लेते हैं बच्चे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा, plus A one one equal to plus one one. One one है क्या बच्चे, वन वन मैंने निकाला अभी सात है, तो ए वन वन सेवन आ गया। ए वन टू प्यारे बच्चों one plus two is equal to three होता है, थ्री विषम है, ऑड है, ऑड में माइनस होता है, तो माइनस एम वन टू, तो माइनस प्यारे बच्चों एम वन टू की वैल्यू क्या है, वन है प्यारे बच्चों। ऐसे ही ए टू वन प्यारे बच्चों, तो two plus one two one है ना, तो टू प्लस वन क्या होगा, थ्री होगा, थ्री विषम है, ऑड है, तो विषम में प्यारे बच्चों माइनस लगाते हैं, माइनस एम टू वन, तो प्यारे बच्चों एम टू वन क्या है, फाइव है, तो माइनस का फाइव आ गया। अब प्यारे बच्चों ए टू टू करना है हमें, तो माइनस का, माइनस का नहीं बच्चे, टू टू है ना, तो two plus two is equal to four है प्यारे बच्चों, तो सम है तो प्लस रहेगा, इवन है तो प्लस रहेगा, तो एम टू टू, तो एम टू टू की वैल्यू है प्यारे बच्चों थ्री है, है ना प्यारे बच्चों, थ्री है। तो अब हमें क्या निकालना है बच्चे, हमें एडजॉइंट निकालना है। आप यहाँ पे कहीं पे determinant ऑफ ए लिख लो सिक्सटीन, क्योंकि अभी इधर मैं मिटाऊंगा तो फिर ध्यान नहीं रहेगा क्या था। तो प्यारे बच्चों अब हमें करना क्या है, अब हमें बोलना है कि since we know that, since हम जानते हैं, हम तो बहुत कुछ जानते हैं बच्चे, दुनिया जहान की बातें जानते हैं, लेकिन फ़िलहाल तो इससे काम चलाना पड़ेगा। क्या जानते हैं बच्चे, हमें जानते हैं कि एडजॉइंट ऑफ ए क्या होता है। Direct A one one, A one two, A two one और ए टू टू। याद करने का तरीका, कॉलम रो में ना जाके कॉलम में जाओ, है ना बच्चे। A one one, A one two इस तरीके से रो में चलता है, लेकिन आप इसको A one one, A one two इस तरीके से कॉलम में आ जाओ तो एडजॉइंट मिल जाता है। तो प्यारे बच्चों adjoint of A is equal to values put करेंगे बच्चे, तो क्या है, ए वन वन है प्यारे बच्चों सेवन, ए वन टू है माइनस वन और फिर माइनस फाइव और थ्री। ये प्यारे बच्चों एडजॉइंट ऑफ ए की वैल्यू मिल गई हमें, एडजॉइंट ऑफ ए भी मिल गया, determinant ऑफ ए भी मिल गया। तो अब हमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है प्यारे प्यारे बच्चों। अब डायरेक्ट हम लगाएंगे फार्मूला और वैल्यू पुट कर देंगे। लेकिन उससे पहले एक बात और आपको बताएं प्यारे बच्चों, मैंने बोला था कि अगर छोटे नंबर का क्वेश्चन आएगा तो एडजॉइंट ऑफ ए आप डायरेक्ट निकालोगे। कैसे? जैसे मान लो मैंने बोला था ए is equal to अगर A one one, A one two, ए टू वन और ए टू टू रहेगा प्यारे बच्चों, तो एडजॉइंट ऑफ ए क्या हो जाएगा, इन दोनों का स्थान चेंज होता है, तो यहाँ पे ए टू टू और ए टू वन आएगा और इन दोनों का साइन चेंज होता है, प्लस है तो minus A two one, plus है तो माइनस का ए वन टू, ये एडजॉइंट होता है। तो अगर हम देखें डायरेक्ट वाला हमारा आंसर विधिवत वाले से मैच करता है कि नहीं करता प्यारे बच्चों, तो हमारे पास हमको क्या मिला था बच्चे, हमको मिला हुआ था ए इज़ इक्वल टू क्या था हमारे पास, थ्री था, फाइव था, वन था, सेवन था। तो एडजॉइंट ऑफ ए डायरेक्ट कैसे निकालेंगे बच्चे, इन दोनों को इंटरचेंज करेंगे, थ्री फाइव है तो सॉरी थ्री सेवन है तो सेवन थ्री, इंटरचेंज हो गया। इन दोनों का चिन्ह बदल दो, वन है तो माइनस वन, फाइव है तो माइनस फाइव, मिला लो प्यारे बच्चों। एडजॉइंट ए निकला seven minus five minus one three, यहाँ से भी निकला seven minus five minus one और थ्री। तो आप जैसे चाहो प्यारे बच्चों आप वैसे एडजॉइंट निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है प्यारे बच्चों, डायरेक्ट भी निकाल सकते हो और इनडायरेक्ट भी निकाल सकते हो। तो प्यारे प्यारे बच्चों हम बोलेंगे सिंस हमें पता है कि adjoint of A, sorry inverse निकाल रहे हैं ना बच्चे, हमें पता है कि A inverse is equal to होता है adjoint of A upon determinant of A. तो A inverse is equal to adjoint A क्या निकाले हो बच्चे लोग, एडजॉइंट ए आपने निकाला है, एडजॉइंट ए के स्थान पे एडजॉइंट ए की वैल्यू रखेंगे, यहाँ से लेकर जाएंगे बच्चे सेवन माइनस फाइव, क्या निकाले हो बच्चे, seven minus five minus one और three upon determinant of A के स्थान पे डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना है प्यारे बच्चों, सिक्सटीन हमने लिखा है, वहाँ पे सिक्सटीन आ गया। तो A inverse is equal to, इसको आप ऐसा भी लिख सकते हो, या तो आपका ये भी आंसर हो सकता है प्यारे बच्चों, या फिर आपका ये भी एक आंसर है बच्चे, और इसको विधिवत लिखना हो तो इसको आप ऐसे कर सकते हो, वन अपॉन सिक्सटीन ऐसे और सेवन माइनस फाइव माइनस वन और थ्री, ये हमारा आंसर है प्यारे प्यारे बच्चों। तो इस तरीके से एडजॉइंट के इस्तेमाल से, determinant के इस्तेमाल से जो प्यारे बच्चों ये इनवर्स है वो फाइंड करना बेहद आसान है, चाहे वो थ्री बाई थ्री मैट्राइसेस हो और चाहे वो टू बाई टू मैट्राइसेस हो। तो प्यारे बच्चों इसके कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो हम पढ़ते हैं। प्रॉपर्टीज़ यह है प्यारे बच्चों, पहली बात तो इसमें ध्यान रखना है कि ए इनवर्स इक्वल टू क्या होता है, adjoint of A upon determinant of A होता है। ध्यान रहे जहां जहां क्या ध्यान रहे, determinant of A is not equal to zero.
तो प्यारे बच्चों ये बताओ, determinant ऑफ ए अगर जीरो नहीं होता है तो वो किस प्रकार का आव्यूह होता है? बच्चे वो व्युत्क्रमणीय आव्यूह होता है, वो रेगुलर Matrix होता है, है ना प्यारे बच्चों। हमने अभी आज ही पढ़ा था व्युत्क्रमणीय और अव्युत्क्रमणीय आव्यूह, इससे पीछे वाले एक्सरसाइज में। तो अगर determinant of A, determinant of A zero होता है तो व्युत्क्रमणीय आव्यूह कहलाता है, विचित्र आव्यूह कहलाता है, और प्यारे बच्चों इंग्लिश में उसे सिंगुलर Matrix कहते हैं। और अगर determinant of A is not equal to zero तो उसे हम व्युत्क्रमणीय आव्यूह कहते हैं, साधारण आव्यूह कहते हैं, इंग्लिश में उसे नॉन सिंगुलर Matrix कहते हैं, रेगुलर Matrix कहते हैं प्यारे बच्चों। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे determinant ऑफ ए डिनोमिनेटर में है, डिनोमिनेटर मतलब हर में है, और हर कभी जीरो नहीं होता, क्योंकि अगर डिनोमिनेटर जीरो हो गया तो इनफाइनाइट हो जाता है, अनडिफाइंड हो जाता है, इसलिए determinant ऑफ ए कभी जीरो नहीं होना चाहिए। मतलब दिया गया Matrix व्युत्क्रमणीय आव्यूह होगा, रेगुलर Matrix होगा, नॉन सिंगुलर Matrix होगा, तभी उसके इनवर्स का अस्तित्व है, तभी उसका इनवर्स एग्जिस्ट करता है, otherwise the inverse is does not exist. ये आपको समझना होगा। ये पहला चीज आपको ध्यान रखना है बच्चे। सेकंड नंबर आपको इस एक्सरसाइज में ध्यान देना है कि अगर आप चाहे डिटर, अगर ए इनवर्स का determinant निकालो, ए इनवर्स है उसका determinant निकाल लो, या फिर determinant निकाल के उसका इनवर्स कर दो, बात बराबर है प्यारे बच्चों, है ना। तो ये भी चीज़ हो गई। उसके बाद नंबर थ्री जो है प्यारे बच्चों आपको ध्यान देना है, नंबर थ्री ध्यान देना है कि किसी आव्यूह का, ये हम पहले पढ़ चुके हैं इसलिए मैं प्रूव नहीं करा रहा हूँ, Matrix वाले पार्ट में पढ़ चुके थे इसे, कि किसी आव्यूह का जो प्रतिलोम है, जो प्रतिलोम है, जो प्रतिलोम है प्यारे बच्चों, प्रतिलोम क्या होता है? अद्वितीय होता है। अद्वितीय होता है मतलब यूनिक होता है। Inverse of any matrices is unique, मतलब ये नहीं है कि वही इनवर्स किसी और का भी है, वही इनवर्स किसी और का भी हो जाए। एक Matrix का एक ही यूनिवर्स है, एक ही इनवर्स है, एक ही प्रतिलोम है और वो फिक्स है। एक ही प्रतिलोम कई सारे इन मैट्रिक्सों का नहीं हो सकता प्यारे बच्चों। उसके साथ ही आपको याद रखना है प्यारे बच्चों, क्या याद रखना है बच्चे लोग, कि <clears throat> क्या याद रखना है बच्चे कि ए बी का इनवर्स, नंबर फोर याद रखना है कि ए बी का इनवर्स, ए बी का इनवर्स इज इक्वल टू होता है बी इनवर्स ए इनवर्स। ये बात बहुत ध्यान रखो, बार बार जब भी मल्टीप्लिकेशन आ रहा है बच्चे, जैसे आपने पढ़ा था ए बी का transpose is equal to B transpose A transpose, है ना प्यारे बच्चों, ध्यान देने वाली बात थी ना, बी पहले आ गया था। जब भी मल्टीप्लिकेशन में कोई चीज़ ऐड होगी, ट्रांसपोज ऐड हुई, ए बी था तो बी ए हो गया, इनवर्स में भी ए बी है तो बी ए हो गया। ये बात मैं बार बार बोल रहा हूँ, एग्जाम में गलती मत कर देना प्यारे प्यारे बच्चों। उसके बाद हम ये भी कह सकते हैं पांचवा नंबर, इनमें किसी में प्रूफ में प्रॉब्लम होगी आप कमेंट कर देना सर कि property number first, second, third, fourth, fifth, कोई भी जिसमें प्रूफ करने की दिक्कत हो आप उसे बता देना बच्चे, मैं प्रूफ कर दूंगा। इनका प्रूफ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए मैं नहीं करा रहा हूँ, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं सर कराओ तो मुझे कराना पड़ेगा। तो ए इनवर्स का इनवर्स प्यारे बच्चों वही आव्यूह होता है। आपने ट्रांसपोज में पढ़ा था कि किसी आव्यूह के ट्रांसपोज का ट्रांसपोज वही आव्यूह होगा, तो किसी आव्यूह के इनवर्स का इनवर्स बच्चे वही आव्यूह हमको मिल जाएगा। तो अब उसके बाद एक और प्रॉपर्टी है प्यारे बच्चों, प्रॉपर्टी नंबर सिक्स, जो कहती है कि ट्रांसपोज का इनवर्स निकालो, ट्रांसपोज का इनवर्स निकालो और चाहे इनवर्स निकाल के ट्रांसपोज कर दो। अगर नीचे दिख ना रहा हो बच्चों, मैं यहाँ लिखता हूँ प्रॉपर्टी नंबर सिक्स कि ए ट्रांसपोज का ए ट्रांसपोज का इनवर्स जो है वो इक्वल होता है ए इनवर्स के ट्रांसपोज के। मतलब ट्रांसपोज निकाल के इनवर्स निकालो या फिर इनवर्स निकाल के ट्रांसपोज निकालो। मतलब प्यारे बच्चों कि परिवर्त है ना, ये परिवर्त निकाल के प्रतिलोम निकालो या प्रतिलोम निकाल के परिवर्त निकालो, बात बराबर है प्यारे बच्चों। तो इस तरीके से जो फंडा है जो आपको ध्यान देना है वो चीज़ें प्यारे बच्चों यही हैं कि इनवर्स क्या है, कैसे निकलता है, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या है। ये वाली प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे, ये फार्मूला भी है, साथ साथ प्रॉपर्टी भी है कि इसका अस्तित्व तभी है जब ये जीरो ना हो। तो प्यारे बच्चों इससे क्वेश्चन बन सकता है कि सिद्ध कीजिए कि किसी आव्यूह का इनवर्स तभी पॉसिबल है यदि आव्यूह एक व्युत्क्रमणीय आव्यूह है, मतलब रेगुलर या फिर नॉन सिंगुलर Matrix है। तो प्यारे बच्चों आप सिंपल सा फार्मूला लिखोगे और बोलोगे determinant ऑफ ए जीरो हो जाएगा तो प्रतिलोम का अस्तित्व तो नहीं रहेगा, है ना बच्चे। तो इसीलिए इसका जीरो होना बेकार है, इसका जीरो ना होना आवश्यक है। तो जीरो किसका नहीं होता, व्युत्क्रमणीय आव्यूह का नहीं होता। तो अब प्यारे बच्चों एग्जाम्पल मैंने बता दिया है। अब जल्दी से आपसे हम मिलते हैं कुछ क्वेश्चंस के साथ। तो एक्सरसाइज 4.9 का पहला क्वेश्चन देखते हैं। चलो एक्सरसाइज 4.9 एग्जाम्पल मैंने एक बता दिया, बाकी एग्जाम्पल करो, है ना प्यारे बच्चों। अब मैं करता हूं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, निम्नलिखित आव्यूहों के व्युत्क्रम ज्ञात कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हल करके बोलूंगा दिया है, क्या दिया है प्यारे बच्चों, एक determinant दिया है प्यारे बच्चों zero one one zero, zero one one और जीरो। तो प्यारे बच्चों क्या करता है क्वेश्चन, क्वेश्चन कहता है कि दिए गए आव्यूहों का डिटर्मिनेंट, सॉरी दिए गए आव्यूहों का इनवर्स ज्ञात करो, find the inverse of given matrices. तो प्यारे बच्चों अभी मैंने आपको बताया, क्या बताया बच्चा लोग, अभी मैंने आपको बताया कि इनवर्स कैसे फाइंड करते हैं। एग्जाम्पल में एक टू बाई टू क्वेश्चन मैंने किया भी है। तो प्यारे प्यारे बच्चों हल करके बोलेंगे ए इज इक्वल टू दिया है, ए इज इक्वल टू इतना। जब ए दिया है प्यारे बच्चों तो हमें क्या निकाल लेना चाहिए, determinant ऑफ ए यहीं पे निकाल लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि A inverse is equal to होता है adjoint of A upon determinant of A. तो ए इनवर्स निकालने के लिए क्या क्या चाहिए, एडजॉइंट चाहिए और determinant चाहिए। तो determinant मैं यहीं लगे हाथ निकाल लेता हूँ। तो यहाँ लग गया determinant, तो यहाँ भी क्या लग जाएगा बच्चे, determinant लग जाएगा जीरो वन वन और जीरो वन, उल्टा हो गया क्या, वन और जीरो, जीरो वन वन और जीरो। तो प्यारे बच्चों determinant ऑफ ए क्या हो जाएगा, इसका इससे गुणा होता है तो जीरो, फिर फार्मूले का माइनस वन का वन से गुणा वन, तो determinant of A is equal to minus one आ गया प्यारे बच्चों। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, बोलेंगे since A is equal to zero one one और जीरो है तो हमें क्या फाइंड करना है बच्चे, हमें m निकालना है, एडजॉइंट के लिए m निकालना है, फिर a निकालना है। हम बोलेंगे प्यारे बच्चों m eleven is equal to eleven मतलब ये, इसका ढके इसका ढके, determinant ऑफ जीरो तो zero, m one two is equal to इसको ढको इसको ढको, ये आ गया is equal to one, m two one, बच्चे टू वन टू वन का मतलब सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम मतलब ये, तो इसकी रो ढको इसका कॉलम ढको, तो आ जाएगा बच्चे वन is equal to one. अब एम टू टू प्यारे बच्चों, तो ये ढके और ये ढके तो कितना बचा, जीरो बचा, तो जीरो आ गया प्यारे बच्चों एम टू टू। अब हमें क्या निकालना है प्यारे बच्चों, अब हम बोलेंगे कि सिंस हमें पता है कि ए आई जे, ए निकालना है बच्चे ना, A I J is equal to होता है प्यारे बच्चों माइनस वन की power I plus J into M I J. मैंने बोला है आप डायरेक्ट निकालो ए वन वन, तो प्यारे बच्चों मैंने बोला है कि जब ये आई और जे का योगफल प्लस हो, आई और जे का योगफल सम हो तो प्लस लेंगे, विषम हो तो माइनस लेंगे। वन प्लस वन टू सम होता है, इवन होता है तो प्लस लेंगे। प्लस क्या, ए वन वन है तो एम वन वन है ना प्यारे बच्चों, तो एम वन वन है क्या, जीरो है, तो ए वन वन जीरो आ गया। ए वन टू प्यारे बच्चों वन टू, तो वन प्लस टू क्या होता है, थ्री होता है। थ्री क्या है, विषम है, विषम मतलब ऑड है, तो ऑड में माइनस ले लेंगे, माइनस क्या, एम वन टू, तो भाई प्यारे बच्चों माइनस एम वन टू है क्या, वन है, तो वन आ गया बच्चा लोग। ऐसे ही ए टू वन प्यारे बच्चों टू प्लस वन क्या होता है, थ्री, थ्री क्या है, विषम है, ऑड है, ऑड में माइनस लेंगे तो आ जाएगा ए टू वन है तो एम टू वन, तो माइनस हुआ बच्चे, टू वन क्या है, टू वन है वन। प्यारे बच्चों ए टू टू करेंगे जब तो two plus two is equal to four होता है, तो फोर सम है, इवन है तो प्लस लेंगे, तो एम टू टू, तो प्यारे बच्चों एम टू टू क्या है, ज़ीरो है प्यारे बच्चों, क्या है, ज़ीरो है। अब मैं इसको मिटाता हूँ बच्चे, या फिर यही मिटा देता हूँ, आप जो भी बोलो मैं मिटाने के लिए तैयार हूँ। मैं ये पूरा मिटाए देता हूँ, बस आपको ध्यान देना है कि determinant ऑफ ए क्या है, माइनस ए मिला हुआ है, आगे हम यूज़ करेंगे। तो प्यारे प्यारे बच्चों हम बोलेंगे since we know that, since we know that, क्या बोलेंगे, हम जानते हैं, चूँकि हम जानते हैं, क्या जानते हैं प्यारे बच्चों, हम जानते हैं कि एडजॉइंट ऑफ ए आप डायरेक्ट निकाल सकते हो A one one, A one two और ए टू वन और ए टू टू के इस्तेमाल से। तो प्यारे बच्चों adjoint of A is equal to A one one zero है, A one two minus one है, ए टू वन माइनस वन है और ए टू टू जीरो है प्यारे बच्चों। तो ये क्या हो गया, ये एडजॉइंट ए हो गया। क्या हुआ बच्चों, एडजॉइंट ए हो गया। अब बच्चे मैंने आपको बोला था कि अगर क्वेश्चन कम नंबर में आएगा तो आप डायरेक्ट भी एडजॉइंट ए निकाल सकते थे। तो बच्चे ए इज इक्वल टू क्या था, जीरो वन वन और जीरो। तो प्यारे बच्चों एडजॉइंट ऑफ ए के लिए मैंने क्या बोला था, मैंने बोला था इनकी अदला बदली करो तो जीरो जीरो ही रहेगा, इनके चिन्ह बदल दो तो वन से माइनस वन, वन है तो माइनस वन, ये डायरेक्ट निकला बच्चे, ये यहाँ से निकल गया। तो टू बाई टू का आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हो, मैं डायरेक्ट नहीं कर रहा हूँ ताकि जो बच्चे हैं, कुछ बच्चे हैं जिनको समझ में ना आए तो उनको ये भी समझ में आ जाए। तो प्यारे बच्चों एडजॉइंट ए मिलेगा। अब हम बोलेंगे सिंस हमें पता है कि ए इनवर्स क्या होता है, ए इनवर्स का फार्मूला है adjoint A upon determinant of A. तो A inverse is equal to प्यारे बच्चों, A inverse is equal to प्यारे बच्चों एडजॉइंट ऑफ ए क्या है, एडजॉइंट ऑफ ए है ये zero minus one minus one और जीरो। तो एडजॉइंट ए के स्थान पे रखेंगे zero minus one minus one और zero upon determinant of A. Determinant of A क्या निकाले थे बच्चे, माइनस वन निकाले थे। तो A inverse is equal to, अब ये माइनस वहाँ चला जाएगा तो zero minus one minus one और जीरो, इस माइनस का अंदर गुणा कर दो प्यारे बच्चों, तो माइनस का जीरो से गुणा क्या होगा, जीरो। आव्यूह में Matrix में अंदर गुणा सब में होता है और कॉमन भी सबसे निकलता है, तो सब में गुणा होगा। माइनस गुणा जीरो में जीरो, माइनस गुणा माइनस वन में तो प्लस का वन, ये प्लस का वन और ये जीरो। कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? और यही हमारा क्या है बच्चे, आंसर है। तो अब वीडियो की लेंथ बढ़ रही है प्यारे बच्चों, अब हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, और मैं प्रयास करूंगा कि अगले वीडियो में ये एक्सरसाइज मैं पूरी तरीके से अगले या अगले के अगले वीडियो में ख़त्म कर दूं। और बहुत जल्दी प्यारे बच्चों हमें determinant फिनिश करना है। क्या करना है प्यारे बच्चों, determinant को फिनिश कर देना है। इसमें आपकी मुझे बहुत आवश्यकता है, आप जल्दी क्वेश्चन सॉल्व करोगे, फास्ट करोगे तो अपन फास्ट करेंगे। तो प्यारे बच्चों तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, खुदा हाफिज़।